खबर दुर्ग से है, जहां ट्विन सिटी की प्रख्यात पर्वतारोही सविता धपवाल ने तेरहवीं बार हिमालय की दुर्गम चोटियां फतेह कर एक अनूठा कीर्तिमान बनाया है। देश की आज़ादी के अमृत महोत्सव को रेखांकित करते हुए पद्म भूषण बछेंद्री पाल के नेतृत्व में 50 पार उम्र की देश भर की 11 महिलाओं का यह समूह हिमालय की विभिन्न चोटियों को फतेह कर यहां देश का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा फहराकर लौटा है। आपको बता दें कि 140 दिन के इस जोखिम भरे सफर में इन महिलाओं ने 35 खतरनाक दर्रों को पार करते हुए 4977 किलोमीटर का सफर तय किया है। इसके साथ ही इस अभियान में बच्चों में शिक्षा के प्रति जागरूकता बढ़ाने और सेहतमंद भारत फिट इंडिया का संदेश फैलाने में अपना योगदान दिया। इतना ही नहीं, इस अभियान के बाद महिलाओं के समूह से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू सहित अन्य मंत्रियों और प्रमुख लोगों से मुलाकात की है। वहीं पर्वतारोही सविता धपवाल ने बताया कि अभियान का एक लक्ष्य कम से कम खर्च में ट्रैकिंग पूरा करना था, इसलिए कई मौके ऐसे आए जब रास्ते में कोई अन्य साधन न होने पर शमशान घाट में रुकना पड़ा। उन्होंने बताया कि समूह की महिलाएं प्रतिदिन औसतन साढ़े तेरह घंटे पैदल चलती रहीं। उन्होंने बताया कि पर्वतारोहण के क्षेत्र में ऐसा पहली बार हुआ होगा जब 50 पार की 11 महिलाएं बारिश और बर्फबारी के बीच हिमालय की दुर्गम चोटियों पर पाँच महीने तक ट्रैकिंग करती रहीं।